बिहार में होने वाले विधान सभा चुनाव से ठीक पहले एंडिये में जारी मतभेद अब गहराता ही जा रहा है इस कड़ी में जहां जेडियू पहले ही लजेपी को तल्ख तेवर दिखा चुका था अब बीजेपी ने भी चराक पासवान को अल्टिमेटम दे दिया है सूत्रों से जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार चराक पासवान इस चुनाव में एंडिये से अलग राह बनाने के लिए लगभग तैयार हो चुके हैं और फाइनल फैसला उनको ही लेना है दरसल लोजपा को बीजेपी इस चुनाव में 25 सीट से जादा देने के मूड में नहीं है पहले ही बीजेपी ने लोजपा को 20 से 22 सीटे ओफर की थी लेकिन अब 25 सीट तक देने को तयार है दूसरी तरफ चिराग पासवान यह चाहते हैं कि सीटों का बटवारा तारकिक आधार पर हो लोजपा प्रमुख चाहते हैं कि उनके पाले में कम से कम 30 सीटे हूँ सीटों की संख्या के साथ मन पसंद सीटों को लेकर भी विवाद बढ़ गया है बीजेपी लोजपा और जेडियू के बीच पेच फस रहा है सूत्रों के अनुसार समझाता नहीं होने की सूरत में लोजपा 143 सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तयार है जिसके संकेत चिराग पासवान पहले ही दे चुके हैं चिराग पासवान खुद बिहार की जमूई सीट यानि की जहां से वहभी सांसद है या फिर सीता मढ़ी से विधान सभा का चुनाव लड़ सकते हैं पार्टी के नेताओं ने चिराग पासवान के सामने अकेले चुनाव लड़ने की मांग पहले ही रख दी है ऐसे में इस मसले पर चिराग पासवान को ही फाइनल फैसला लेना है अंदर खाने से मिल रही जानकारी के अनसार लोजपा के NDA से बाहर जाने पर पार्टी में मन्थन चल रहा है और बहुत जल्दी तस्वीरे साफ हो जाएंगी बता दे कि बिहार में होने वाले विधानसबा चुनाब को लेकर NDA में सीटों के बटवारे को लेकर कोई मसौदा अभी तक सामने नहीं आया है बता दे NDA में BJP और LJP के बीच अब सीटों के बटवारे को लेकर पेच फस रहा है 20 से 20 सीटे चिराग पासवान को देने वाले BJP अब 25 सीटे देने तक को तयार है लेकिन चिराग पासवान को यह मंजूर नहीं है जानकारी सूत्रों एवं सूत्रों स्रोस से प्राप्ट है इस जानकारी पर आपकी क्या राया है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताए बागे तमाम जानकारी के लिए बने रहे हमार साथ इस वीडियो को जाज़़दा लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें SPR 9 Newsroom से श्रिदिक रिपोर्ट